घर, ऑफिस, स्कूल, हॉस्पिटल की कंप्लीट सिक्योरिटी और प्रोटेक्शन के लिए लगवाएं शहान विजन सॉल्यूशंस के सीसीटीवी कैमरास, वो भी कम दाम में। आज ही कांटेक्ट करें सात आठ पाँच सात नौ तीन चार चार एक शून्य।
नमस्कार, मैं फ़हीम खान और आप देख रहे हैं NEWS INDIA TAK। सीवान शहर के दाहा नदी पुल के ऊपर अभी हैं। तस्वीरें दिखाएंगे कि बैरिकेड कर दिया गया है दोनों तरफ से। अब 25 तारीख से यानी बीते हुए कल से ही जो जिला अधिकारी अमित कुमार पांडे के निर्देश पे जो है कि पुल को बैरिकेड करके बंद कर दिया गया, यानी पूर्ण तौर से बंद किया गया है। आपको बताएं कि 10 साल पहले ये बना पुल, जो नया पुल बनाया गया था सीवान के दाहा नदी दाहा नदी के ऊपर, वो पुल में दरार आने के वजह से, क्रैक आने की वजह से पहले तो भारी गाड़ियों का परिचालन बंद किया गया, यानी ऊपर से एक लोहे का ये पाइप लगाया गया कि जो भारी वाहन है उसका परिचालन रोका जाए और बोर्ड लगाया गया कि पुल क्षतिग्रस्त है, भारी वाहन ना जाए इस पे। लेकिन आ, बड़ा हादसा ना हो इसको देखते हुए जिला अधिकारी अमित कुमार पांडे ने 24 अगस्त को एक बड़ा फैसला लिया और विज्ञप्ति जारी करते हुए उन्होंने बताया कि 25 अग-, 25 अगस्त 2021 से अगले आदेश तक सीवान शहर के दाहा नदी पुल जो है ये पूर्ण रूप से बंद रहेगा, यानी इस पे आवागमन बंद रहेगा। अभी तस्वीरें दिखाएंगे, कुछ लोग कुछ लोग आते जाते आते जाते दिख रहे हैं आपको, लेकिन हम बताएं कि जब इसमें काम लगेगा तो आने जाने वाले लोगों को भी रोकने का काम किया।
पुल क्यों बंद रहेगा आप बता सकते हैं?
तो ये सीवान शहर का दाहा नदी पुल जो 10 साल पहले बना और इसमें दरार आने के वजह से भारी वाहनों का परिचालन पहले बंद किया गया, भारी वाहनों का परिचालन बंद किया गया और बड़ा हादसा ना हो इसको देखते हुए जिला अधिकारी अमित कुमार पांडे ने विज्ञप्ति जारी किया 24 अगस्त को कि 25 अगस्त से आवागमन बंद रहेगा, गाड़ियों का परिचालन बंद रहेगा। तस्वीरें दिखाएंगे, बैरिकेड किया गया है, आगे कुछ रॉ मटेरियल गिरा करके बैरिकेड कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है, राबिश वगैरह गिराया गया है जिससे रोड को बंद कर दिया गया है। गाड़ियों का आना जाना तो बंद है, लेकिन लोग अभी आ रहे हैं, शायद जब काम लगे तो लोगों का भी आना जाना जो है उसे बंद कराया जाए। कुछ लोग हैं, बातचीत करेंगे। क्या नाम हुआ चाचा?
मेरा शंभू प्रसाद नाम है, सीताराम नगर बलहाटा का हूँ। देखिए मैं कितना परेशानी हो रहा है इधर के क्षेत्र से लोग दरौली हुआ, गुठनी हुआ, मैरवा हुआ, उत्तर प्रदेश के बॉर्डर है ये। इतना परेशानी है, बताइए, उधर से गाड़ी घूम के उधर से जाती है, किसी के इमरजेंसी हॉस्पिटल में मैरवा से लाना है, गुठनी से लाना है, दरौली से लाना है, और उसको तो उधर से घूमते घूमते आते आते उसका प्राण चल जाएगा। यहाँ बांस लगा हुआ, औरत लोग जाती है, बच्चे लोग आते हैं, कितना परेशानी हो रहा है।
फिर अगर अगर इसको नहीं रोका जाए तो फिर बड़ा हादसा भी तो हो सकता है ना। पुल पुल क्षतिग्रस्त होता है।
तो इसमें कौन दोष है इसका? तो इंजीनियर दोष है, उसी दोष है, ठेकेदार जो बनाया है उसका दोष है। इसमें तो प्रशासन का कोई दोष है नहीं। प्रशासन आके चौबीसों घंटा देखा गया नहीं ना। कितना सामना हो रहा है, कितना लोग परेशानी में पड़े हुए हैं।
बताइए बताइए क्या बोल रहे हैं?
हाँ सर, पीपा पुल का व्यवस्था किया जाए।
पीपा पुल का व्यवस्था किया जाए।
हाँ, नहीं तो आम जनता को बहुत दिक्कत होगा, कठिनाई का सामना करना। हाँ।
चलिए, तो ये तस्वीर दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं पैदल तो लोग आ रहे हैं, लेकिन जब काम चालू हो जाएगा इस पुल पे तो लोगों का आना जाना भी बंद कर दिया जाएगा। लोगों का अपील है, NEWS INDIA TAK की भी अपील यही रहेगी जिला अधिकारी महोदय से कि यहाँ एक पीपा पुल का जुगाड़ किया जाए, तैयार कराया जाए पीपा पुल की लोगों को आने जाने में आसानी हो सके। ये जो आप दिखा दिखाना चाहेंगे, अंग्रेज़ों का बनाया हुआ यहाँ एक पुल था, अब पुराना पुल जिसकी अवधि समाप्त होने के 25 साल बाद भी वो पुल मजबूत था, लेकिन उस पुल को तोड़ करके नया पुल बनाने का कार्य चल रहा था। जल जल स्तर जब बढ़ने लगा, नदी का बाढ़ की समस्या आई, उसके बाद ये भी काम रुका हुआ है और नया वाला पुल जो यानी 10 साल पहले पुल बना, इस पुल में भी दरार आने के वजह से इसमें भी आवागमन बंद कर दिया गया है। कुछ दिन पहले ही ऊपर ऊपर के साइड में पाइप लगाया गया कि भारी वाहन जो है उस पे इस पे ना चले, क्योंकि ये क्षतिग्रस्त हो चुका है। और 24 अगस्त को जिला अधिकारी अमित कुमार पांडे ने विज्ञप्ति जारी करते हुए ये बताया कि 25 अगस्त से आवागमन बंद रहेगा। तो दोनों साइड बैरिकेड कर दिया गया है। लोग जो हैं वो पैदल तो आ रहे हैं, लेकिन जब इस पे काम लगे तो शायद कहीं लोगों का आना जाना भी बंद हो जाए, तो कई सारी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। अब बात होती है रास्तों की, तो सरकार के द्वारा बनाए गए तमाम रास्ते हैं, लेकिन लोगों को परेशानियां हो रही हैं। जो जीरादेई, मैरवा, गुठनी, मेहरौना, यूपी से जो लोग आने वाले हैं, उनको अगर शहर में आना है तो यही एक पुल है जिस पुल से लोग शहर में एंट्री करते थे, प्रवेश करते थे। लेकिन अब अगर आपको शहर में आना है तो गोपालगंज मोड़ यानी मुफस्सिल थाने के समीप में जो गोलंबर है, जो मैरवा के साइड से आ रहे हैं, वहां से आपको बाएं होकर हाईवे पे जाना पड़ेगा, यानी गोपालगंज छपरा जो बाईपास हाईवे बना है, उस हाईवे को जब आप टच करेंगे तो महादेवा रोड में आ सकते हैं, बड़हरिया रोड में आ सकते हैं, फतेहपुर बाईपास जा सकते हैं, तरवारा मोड़ जा सकते हैं, यानी उधर से फोर व्हीलर जाने में आसानी होगी। लेकिन वही जो दूसरा रास्ता जो नया किला होकर के लोग आ रहे हैं, अगर उधर फोर फोर व्हीलर जा रही है तो पतला रोड होने के वजह से जाम लगने की समस्या देखने को मिल रही है। हमने NEWS INDIA TAK के माध्यम से भी दिखाया कि कल ही कल इस पुल पे आवागमन बंद किया गया और कल ही शाम में जो है कि नया किला में भीषण जाम लगा हुआ था। वहां के युवाओं ने चढ़ बढ़ के हिस्सा लिया, ट्रैफिक पुलिस का भी काम कर रहे थे वहां के युवा, और उस जाम से छुटकारा लोगों को बहुत कोशिश के बाद लोगों को छुटकारा मिला। तो आपको बताएं कि अगर आप मैरवा के तरफ से आ रहे हैं तो श्रीनगर स्टेट बैंक के पास से करबल्ला होते हुए आप शहर में आ सकते हैं, यानी झगरावा बर जेपी चौक के तरफ आ सकते हैं, या फिर अगर मैरवा के तरफ से आ रहे हैं आप तो आपको दरोगा राय कॉलेज से ही बाईपास पकड़ के आप स्टेशन जा सकते हैं, तरवारा मोड़ जा सकते हैं। ये यही वो रास्ता है जिससे आप शहर में एंट्री कर सकते हैं। जो मेन पुल दाहा नदी पुल माना जाता था, जो कि आसानी से लोग शहर में आते थे, लेकिन अब ये पुल पे आवागमन बंद हो गया है। लोग तो आ रहे हैं, काम चालू होने के बाद शायद कहीं लोगों का भी आना जाना इस पे बंद कर दिया जाए। बगल में ही मौलाना मजरुल हक बस स्टैंड यानी ललित बस स्टैंड है, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों को अब परेशानियां उठानी पड़ेगी। अगर स्टेशन से कोई आ रहा है तो स्टेशन से आने का रास्ता वही होगा, बाईपास होकर के आप मौलाना मजरुल हक बस स्टैंड पहुंचिए यानी ललित बस स्टैंड पहुंचिए, या फिर अगर आपको गोपालगंज जाना है तो इस रूट से जाइए, नहीं तो फिर आपको बाईपास होकर के छोटपुर जाना होगा। छोटपुर जाइएगा, फिर वहां से आपको बसें मिलेंगी। ऐसी तमाम खबरें दिखाएंगे, बने रहिए NEWS INDIA TAK के साथ। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन अभिषेक के साथ फहीम, NEWS INDIA TAK, सीवान।